Bollywood इंडस्ट्री में फिल्मों का स्तर गिर रहा है, ये तो सब जानते हैं। या तो रीमेक्स बन रही है या फिर जो कहानियां बन रही है उसमें कहानी नहीं है, धूम धड़ाका बहुत है। अब राम गोपाल वर्मा, जिन्होंने एक टाइम पर बॉलीवुड इंडस्ट्री को खड़ा करने में बहुत रोल निभाया, बहुत शानदार फिल्में उन्होंने बनाई, उन्होंने बॉलीवुड आखिर कहाँ गलत है और क्या चीज़ बॉलीवुड से चूक रही है इसके बारे में कहा है, और जो कुछ उन्होंने कहा है उससे उन्होंने सटीक तरीके से बॉलीवुड को धो डाला है। राम गोपाल वर्मा ने हॉलीवुड से कैसे हम कम हैं और क्यों हम पीछे हैं इसके बारे में कहा कि उनके तरह की फिल्में हम बना ही नहीं रहे हैं, वो अलग ही फिल्में बना रहे हैं और हम जब फिल्में बना रहे थे हम सोच रहे हैं कि हमारी ऑडियंस बिल्कुल डम है। वो फिल्में बनाते हैं उससे बेंचमार्क सेट करते हैं, यहाँ जो फिल्में बन रही है उससे कोई बेंचमार्क सेट नहीं हो रहा है। आप यही सोच लीजिए कि वहाँ के सारे काबिल लोग, सारे टॉप एक्टर्स, सारे टॉप लोग मिलकर फिल्म बनाते हैं ओपनहाइमर, और यहाँ के टॉप स्टार्स मिलकर फिल्म बनाते हैं ठग्स ऑफ हिंदुस्तान। तो कहीं ना कहीं राम गोपाल वर्मा ने तंज कसा है ठग्स ऑफ हिंदुस्तान फिल्म पर। ये सबसे बड़ी डिजास्टर फिल्म थी, जबकि इस फिल्म में फिल्म इंडस्ट्री के सबसे बेहतरीन स्टार्स थे जिन पर आज बॉलीवुड को फक्र होता है, यानी कि अमिताभ बच्चन और aamir khan. सबसे बड़ी बात, राम गोपाल वर्मा इन दोनों एक्टर्स के साथ काम कर चुके हैं। जहां aamir khan के साथ रंगीला जैसी सुपरहिट फिल्म उन्होंने दी थी, वहीं अमिताभ बच्चन के साथ उन्होंने सरकार फिल्म की सीरीज बनाई। हालांकि अमिताभ बच्चन के साथ उन्होंने आग फिल्म भी बनाई थी जो कि सुपर फ्लॉप थी। बट राम गोपाल वर्मा ने ये जो डिफरेंस बताया है, आपको क्या लगता है ये डिफरेंस बिल्कुल सही है, बिल्कुल सटीक है? राम गोपाल वर्मा अपने तरह की फिल्मों के लिए जाने जाते हैं और उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री में काम करते हुए अपने लिए एक अच्छा खासा ऑडियंस बेस तैयार किया और रोमांटिक फिल्मों के अलावा एक नई कैटेगरी, एक नए तरीके की फिल्मों की शुरुआत उन्होंने की।